हेलो दोस्तो देखिए इस question को हम दो कैसे solve कर पाते हैं यह question बढ़िया question है find the sum of digits of smallest number by which 1800 must be multiplied to get a perfect cube perfect cube हमें लाना है दोस्तो ध्यान दिजिएगा perfect cube लाना और पूछ रहा sum of digits of smallest number जिस number से multiply करेंगे उस इस number के digits का समय में बताना है दोस्तों तो सबसे पहले तो यह 18,000 का हम क्या करते हैं प्राइम factorization कर लेते हैं यह दो से 900 बार में जाएगा फिर यह साड़े 400 बार में चला जाएगा फिर इसके बाद यह 2 से चला जाएगा कितना बार में तो यह चला जाएगा आपका 225 में उसके बाद 5 से पंचव का 25 25 ठीक है फिर 5 नमा 45 और 3 तिया 9 ठीक है अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग को 3 तिन लगाना दो दो नहीं लगाना है तो हमें क्या चाहिए एक 5 चाहिए और एक 3 चाहिए ठीक है तो 3 5 15 यानि कि 3 15 15 हमें पूर्या का पूरा नंबर से मल्टिपलाई करना होगा तब पर्फेक्ट क्यूब बन पाएगा यानि इन दोनों डिजिट्स का सम करते हैं तो कितना हैगा six हैगा दोस्तों तो option number कौन सा सही हो गया दोस्तों तो six यानि option number three correct हो जाएगा समझ मैं दोस्तों धन्यवाद